हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पर। आज के इस वीडियो में आपको अस्तर वाले blouse mein side की फिटिंग करना बताऊंगी बहुत ही आसान तरीके से। तो मैंने यहाँ पर ब्लाउज की कंप्लीट स्टिचिंग कर रखी है। अब हम इसमें साइड की फिटिंग करेंगे। तो साइड की फिटिंग करने के लिए हम यहाँ पर दोनों पार्ट्स को यहाँ पर बराबर में रखेंगे और ये चेक कर लेंगे कि यह आर्मोल से आर्मोल बराबर में आ रहा है या नहीं। कहीं से छोटा बड़ा हो तो हमें इन्हें बराबर में कर लेना होगा काट कर। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर ब्लाउज को एकदम बराबर में रखा है। तो हमारे यहाँ पर ये बराबर में आ रहा है। तो अब हम यहाँ पर एक पैर का मार्जिन देते हुए ये सिलाई लगाएंगे। तो हमने यहाँ पर ब्लाउज को सीधी साइड में रखा है। अब हम यहाँ पर ये सिलाई लगा लेंगे। और ये सिलाई लगाने के बाद में हम यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। और ये कट करने के बाद में हम ब्लाउज को उल्टी साइड में करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर ब्लाउज को उल्टी साइड में कर लिया है। अब हम यहाँ पर एक पैर का मार्जिन देते हुए एक सिलाई और लगाएंगे, जिससे कि हमारी ये जो पहले की सिलाई थी वो अंदर की साइड में चली जाएगी। ये हमारी यहाँ पर गुम सिलाई हो जाएगी एकदम फिनिशिंग के साथ। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये साइड की सिलाई लगा ली है। अब हम ब्लाउज को पलट कर सीधा करेंगे और सीधा करने के बाद में चेक करेंगे कि अंदर की साइड में ये कोई सिलाई मार्जिन तो दिखाई नहीं दे रहा है। तो हमारे यहाँ पर कोई मार्जिन दिखाई नहीं दे रहा है, एकदम फिनिशिंग के साथ ये सिलाई लगी है और अंदर की साइड में भी एकदम फिनिशिंग है। तो इस टाइप से हमारे यहाँ पर ये गुम सिलाई हुई है। अब हम ब्लाउज को पलट कर उल्टा करेंगे और फिटिंग की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से स्लीव का राउंड लेंगे हम छः इंच और यहाँ से चेस्ट का फोर्थ भाग लेंगे। तो चेस्ट हमारा छत्तीस इंच, तो छत्तीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो नाइन इंच। और यहाँ से हम इस आई वाली पट्टी को छोड़ते हुए ये मार्किंग करेंगे और यहाँ से कमर का मेजरमेंट लेंगे तो कमर हमारी बत्तीस इंच, तो बत्तीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो आठ इंच। हम यहाँ पर आठ इंच पर ये मार्किंग कर लेंगे। अब हम इन तीनों मार्किंग को बराबर में मिला लेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे फिटिंग की। ये सिलाई लगाने के बाद में हम ब्लाउज को पलट कर सीधा कर लेंगे। तो देखिए गाइस, हमारी यहाँ पर blouse mein fitting की सिलाई लग चुकी है। ये आप देख सकते हो एकदम फिनिशिंग के साथ ये सिलाई लगी है। आपको मेरा ये फिटिंग का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना। Thanks for watching my video.